देश के किसानों के लिए दिल खुश कर देने वाली खबर सामने आई है देश और विदेश में सोया बीन की मांग बढ़ने के कारण वे सोया बीन की कम पैदावार के कारण देश की विभिन मंडियों में सोया बीन के दामों में रिकोर्ड टेजी देखी जा रही है उधर खरीफ की परमुक फसल सोया बीन बाजार में सरकार द्वारा टैक ये गए नियूंतम समर्थन मूलिया यानी MSP से उपर विक रही है विभिन वर्ष 2022 देश के लिए सरकार ने सोया बीन की MSP 43 सो रुपे प्रतिक विंचल तेह की है जबकि बजार में सोया बीन का भाव मिनिममम 6,000 से लेकर 8,000 रुपे तक चल रहा है बीते कई सालों के बाद किसानों को सोया बीन की उपज़ का अच्छा दाम मिला है अंतरास्ट्या मार्किट में खाद्या तेलों की कमी के कारण इस बार सोया बीन की कीमतों में काफी बढ़ उत्री हुई है आपको बता दें कि सोया बीन भारत में खेती करने वाले सोया बीन के परमुक राज्यों में महाराश्चों, मध्यपरदेश, उत्तरपरदेश, बिहार, गुज्जात, आंदरपरदेश और राजस्तान है फारत के अलावा अमेरिका, ब्राजिल, अर्जेंटिन, युक्रेन परमुक रूप से सोयाबीन की खेती करते है देश की विभिन मंडियों में फिलाल सोयाबीन का भाव नीचे में 5,000 तो उपर में 8,000 रुपे तक देखने को मिल रहा है चली आपको बताते हैं कि मध्यपरदेश की विभिन मंडियों में कल सोयाबीन के क्या भाव रहे दरसल मध्यपरदेश की बड़नगर मंडी में सोया भीन का नियूनतम भाव 4,010 रुपे प्रतिक विंचल देखने को मिला तो वहीं अधिक्तम भाव 8,000 पे प्रतिक विंचल देखा गया जबकि मध्यपरदेश की बदनावर मंडी में सोयाबीन का नियुनतम भाव 39 तो अधिकतम 835 रुपे रहा वहीं मध्यपरदेश की उजैन मंडी में नीचे में भाव 4915 और उपर में 7690 रुपे देखने को मिला रतलाम मंडी में सोयाबीन का भाव 5180 से 3730 रुपे तक उबर में देखा गया वहीं खरगोन मंडी की बात की जाए तो खरगोन मंडी में भी सोयाबीन का भाव नीचे में 4600 तो उपर में 5611 रुपे देखने को मिला वही नजर डाले अगर महारास्टर की मंडियों में तो महारास्टर की अकोला मंडि में सोया बीन का नियुनतम भाव 4700 पे प्रतिक विंचल तो वही अधिक्तम भाव 6215 पे प्रतिक विंचल देखने को मिला है वही महरास्टर की अश्टी मंडी यानि जालना मंडी में सोयबीन का नियुनतम भाव 431 तो अधिक्तम भाव 5701 रुपे प्रतिक विंचल रहा है वही नागपूर मंडी में सोयबीन का नियुनतम भाव 4200 तो अधिक्तम 6080 रुपे देखने को मिला तो अधिक्तम भाव 660 रुपे प्रतिक विंचल वही राजस्तान की बूंदी मंडी में सोयाबीन का न्यूंतम भाव 460 तो अधिक्तम 660 रुपे देखने को मिला वही करनाटक की मंडियों की अगर बात की जाए तो करनाटक की मंडियों में अधिक्तम भाव 5150 रुपे बेला होंगल मंडी में देखने को मिला जबकि नियूंतम भाव 455 रुपे रहा वही करनाटक की गुल बर्गा मंडी में सोयाबीन का नियुनतम भाव 41 रुपे रहा तो अधिक्तम 4800 रुपे धर्ज किया गया आपको बता दे कि उत्तर प्रदेश की मंडियों में भी अधिक्तम भाव जो है वो 7660 रुपे परतापगड मंडी में देखने को मिला जबकि सोयाबीन का नियुनतम भाव वहां पर 7345 रुपे देखने को मिला वहीं उत्तर प्रदेश की ललितपूर मंडी में भी नीचे में भाव 4580 तो उपर में 6960 रुपे रहा तो ओवरोल देखा जाए तो बजारों में अब सोयाबीन का जो भाव है वो नीचे में 4000 तो उपर में 8000 रुपे के आसपास देखने को फिलाल मिल रहा है विरो रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी